केवल 10 दिन में, जी हाँ 10 दिन में इम्प्रूवमेंट आना शुरू हो जाएगा अगर आप आज के वीडियो को समझते हैं, उनको फॉलो करते हैं और वाकई सच है कि ऐसे नतीजे लोगों को मिले हैं। स्पर्म्स को कैसे इम्प्रूव करें ताकि जल्दी से जल्दी प्रेगनेंसी हो सके। इनफर्टिलिटी के केसेस देखें तो 40% केसेस में मेल इश्यूज भी होते हैं और आज के समय की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है पुरुषों में sperm count, motility या यूं कहें तो स्पर्म पैरामीटर्स। हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका youtube saheli चैनल में। यहाँ मैं आप सभी के साथ शेयर करती हूँ amazing diet tips and ideas जो कि बिना मेडिसिन के आपको हील करते हैं, आपकी फर्टिलिटी को इम्प्रूव करते हैं, फीमेल हेल्थ को इम्प्रूव करते हैं। इसी क्रम में प्रेगनेंसी कंसीव करने में मेल फैक्टर का भी इंपॉर्टेंट रोल है। आप सभी जानते हैं 10 इनफर्टिलिटी केसेस में से 3 या 4 मेल इश्यूज की वजह से भी होते हैं। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, मेल इश्यूज पे बात करना ज़रूरी क्यों है? फ्रेंड्स, आज के समय में जो हमारी जीवनचर्या हो गई है, जिस तरीके से काम करने का तरीका, हमारा समाज जिस तरीके से बदल रहा है, उस परिप्रेक्ष्य में अगर हम देखें तो मेल फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। स्ट्रेस बढ़ रहा है, पोल्यूशन बढ़ रहा है, रेज का, रेडिएशन का एक्सपोजर बढ़ रहा है, तो स्पर्म पैरामीटर्स लो हो रहा है। साथ ही एक सबसे बड़ी बात कि ओबेसिटी बढ़ रही है। इन सारी कंडीशंस में स्पर्म पैरामीटर्स बहुत लो होते जा रहे हैं। उसको आप बहुत सरलता से इंप्रूव कर सकते हैं। घबराएं नहीं, चिंता नहीं करें, दवा की ज़रूरत नहीं है, केवल ये वीडियो आपके लिए फुल प्रूफ रेमेडी है। तो स्पर्म पैरामीटर्स इंप्रूव करने के लिए कुछ स्टेप्स आपको फॉलो करने चाहिए अपने रूटीन में, अपने डाइट में। नंबर 1, आज अगर हम देखें तो वर्क फ्रॉम होम का कल्चर बढ़ा है कोविड की वजह से, या फिर सेडेंटरी लाइफस्टाइल बढ़ी है। आप दिन भर बैठे बैठे अपने डेस्क पे काम करते हैं, फिजिकली एक्टिव कम हैं हम। तो ऐसे में सबसे ज़्यादा असर पड़ता है हमारे शरीर के मिडिल पोर्शन पे, बेली के पोर्शन पे, पेट के हिस्से पे, और पेट के हिस्से पे चर्बी बढ़ती चली जाती है। ये चर्बी स्पर्म्स का दुश्मन है। कैसे? जैसे चर्बी बढ़ती है तो एडिपोज टिश्यूज के अंदर एस्ट्रोजन बढ़ने लगता है। एस्ट्रोजन बढ़ता है जब तो टेस्टोस्टेरोन को कम कर देता है। टेस्टोस्टेरोन कम हो गया, जो कि हार्मोन है स्पर्म को बनाने के लिए, तो अगर टेस्टोस्टेरोन कम हो जाएगा तो स्पर्म का काउंट कैसे बढ़ेगा, स्पर्म पैरामीटर्स कैसे इंप्रूव होंगे? सो बेली फैट को कम करना है। बेली फैट को कम करने के लिए क्या करना है, सबसे पहले 20 मिनट, 15 से 20 मिनट डेली सुबह शाम आप थोड़ा सा फिजिकली एक्टिव हो जाएं। खाना ऐसा खाएं जिसमें चर्बी कम हो, फैट कम हो। फैट हमें बहुत सारी एनर्जी दे देते हैं, लेकिन अगर उसको हम खर्च नहीं करते हैं तो वो जमा हो जाते हैं। तो बेली फैट का उपाय करें। चैनल पे कई वीडियोस हैं जो कि बेली फैट को कट करने के लिए हैं, कई फार्मूलाज हैं, कई इन्फ्यूजन्स हैं, कई ड्रिंक हैं जिससे कि बेली फैट को आप कम कर सकते हैं। उनको आप ज़रूर देखें। इंपॉर्टेंट वीडियोस की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, आप ज़रूर चेकआउट करें।
सो, बात करते हैं टिप नंबर टू की। तो बहुत सारी क्लिनिकल स्टडीज़ हैं, बहुत सारे रिसर्चेज हैं जो कि फूड कैटेगरीज में से कुछ ऐसे फूड आपके लिए लेकर आए हैं जिनसे कि डीएनए फ्रेगमेंटेशन की रेट जो है कम हो जाती है, स्पर्म पैरामीटर्स इंप्रूव होते हैं, स्पर्म के डिफेक्ट कम हो जाते हैं। सो वो फूड क्या है? आपका अपना टोमेटो, टमाटर, अनार और बीटरूट। स्टडीज़ ये बताती हैं कि आठ हफ्तों तक अगर इनको रेगुलर यूज़ किया जाता है तो स्पर्म पैरामीटर्स इंप्रूव होते हैं और ऐसे बहुत सारे अच्छे रिजल्ट्स हमारे व्यूवर्स ने अपने फीडबैक में हमारे साथ यूट्यूब पर भी शेयर किए हैं जिनसे उन्होंने अपने हस्बैंड के स्पर्म पैरामीटर्स को इम्प्रूव किया है। बहुत ही बुरी कंडीशन थी, उसको भी उन्होंने इम्प्रूव कर लिया केवल डाइट टिप से। सो इसको हल्के में ना लें, बिल्कुल कैजुअल तरीके से ना समझें, इसको सही से समझें और इनको फॉलो करें। टोमेटो पकाकर खाना है जिससे कि लाइकोपिन की मात्रा बढ़े और वो आपको अच्छा रिजल्ट दे। एक अनार टिफिन में रख सकते हैं, सैलेड में डाल सकते हैं, स्नैक्स के तौर पे यूज़ कर सकते हैं। बीटरूट सूप में, सब्जी में, लड्डू बनाकर स्टोर कर सकते हैं कुछ दिन के लिए, जूस में यूज़ कर सकते हैं। तो इन चीज़ों को आप अपनी डाइट में जगह दें। डिनर में कोशिश करें कि टोमेटो का इंस्टेंट सूप बनाएं जो कि मेल फीमेल दोनों की फर्टिलिटी के लिए बहुत अच्छा है। एक नुस्खा जो बहुत अमेजिंग है, आप फॉलो कर सकते हैं अगर स्पर्म बढ़ नहीं रहे हैं तो। आपको सुबह खाली पेट लेना है, आपको कलौंजी लेनी है। काले वाले सीड जो हमारे किचन में होते हैं, अचार में अक्सर आपने देखा होगा ब्लैक सीड होते हैं, और ये बहुत अमेजिंग है आपके स्पर्म पैरामीटर्स को इम्प्रूव करने के लिए। तो कलौंजी के सीड का पाउडर लेना है, बना के स्टोर करके डार्क में स्टोर करके रख दीजिए। और सुबह आधा चम्मच शहद लेना है, आधा चम्मच कलौंजी के सीड का पाउडर लेना है, चम्मच में ही उसको मिक्स कर लेना और खा लेना है। थोड़ा सा गुनगुना पानी पी लें उसके ऊपर से, और ये एक बहुत अच्छी रेमेडी, इसको आप डेली फॉलो कर सकते हैं। कम से कम तीन महीने तक फॉलो करना चाहिए किसी भी रेमेडी को, ताकि बॉडी पे उसके अच्छे असर को आप देख सकें। कलौंजी के साथ आप मेथी को भी ऐड कर सकते हैं। मिल्क लेना बहुत ज़रूरी है, मिल्क प्रोडक्ट से दोस्ती करें, और जब भी आप मिल्क लेते हैं तो उसमें अश्वगंधा और माका रूट पाउडर को ऐड करके और आप उसको ले सकते हैं। इनके कैप्सूल्स भी ले सकते हैं, लेकिन अगर आप मिल्क नहीं लेते हैं तो बटर मिल्क का सेवन करें, दही का सेवन करें, पनीर का सेवन करें, क्योंकि डेयरी प्रोडक्ट्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं कैल्शियम के सोर्सेज के तौर पे। उड़द की दाल अपने खाने में, उड़द की दाल का लड्डू, उड़द की दाल का हलवा, ये चीज़ें उड़द की दाल से जो भी बनी चीज़ें हैं ये प्रोटीन का रिच सोर्स हैं और ये स्पर्म को बढ़ाती हैं। ये आयुर्वेदिक नुस्खा है, तो इसके भी आपको बहुत अच्छे फायदे मिलेंगे। अब बात आती है शरीर के रख रखाव की, कि पुरुषों के शरीर में रख रखाव में क्या समस्या होती है जिसकी वजह से स्पर्म पैरामीटर्स ख़राब हो जाते हैं। जैसा कि आजकल कपड़ों का फैशन है, बहुत टाइट कपड़ों का फैशन चल पड़ा है, अंडरगारमेंट्स भी काफ़ी टाइट पहनते हैं, तो शरीर की संरचना को समझें और किस तरह से प्रकृति ने उसको एडजस्ट किया है उसको समझें। टेस्टिकल्स बॉडी से बाहर होते हैं ताकि बॉडी का जो टेम्परेचर है वो टेम्परेचर शुक्राणुओं को ख़त्म ना करे, मारे नहीं। यानी कि शुक्राणुओं को सर्वाइवल के लिए हमको कम टेम्परेचर चाहिए होता है, जो कि हमारी बॉडी से भी कम होता है। तो ऐसे में अगर आप टाइट कपड़े पहनते हैं, गोद में लैपटॉप रख के बहुत देर तक काम करते हैं, बहुत गर्म पानी से नहाते हैं, तो ऐसे में स्पर्म पैरामीटर्स धीरे धीरे करके ख़राब हो सकते हैं। इसलिए कॉटन के और थोड़े कंफर्टेबल कपड़े पहने, अंडरगारमेंट्स सही सेलेक्ट करें जिससे कि बॉडी पे टाइटनेस ना आए। अगर आपको बॉडी हीट रहता है तो गोंद कतीरे को छाछ में मिला के पिएं, इससे बॉडी हीट कंट्रोल होगा और स्पर्म पैरामीटर्स उससे भी इम्प्रूव होते हैं। आपकी डाइट में प्रोटीन भरपूर होना चाहिए, जो हमने आपको उड़द बताया, जो एक संतुलित आहार बताया। स्प्राउट्स के बहुत अच्छे रिजल्ट है क्योंकि स्पर्म पैरामीटर्स के लिए जिंक बहुत इंपॉर्टेंट है, तो डाइट में प्रोटीन बढ़ाएं। स्प्राउट आपकी डेली डाइट में रख सकते हैं, एक मुट्ठी स्प्राउट आप कभी भी खा सकते हैं। इसके अलावा सीड्स एंड नट्स, उनमें जिंक होता है, कई सारे मिनरल्स होते हैं जो स्पर्म की मात्रा बढ़ाने के लिए ज़रूरी होते हैं। अब बात आती है एक्सरसाइज की। मॉडरेट इंटेंसिटी कार्डियो, जिससे कि हार्ट रेट बढ़े, ये आपके बॉडी वेट को भी कंट्रोल करता है, मेटाबॉलिज्म को भी बूस्ट करता है, डाइजेशन अच्छा करता है, मिनरल्स एंड न्यूट्रिशन का एब्जॉर्प्शन इंप्रूव करता है। स्ट्रेस तो हर किसी को है आज के टाइम में, तो स्ट्रेस को भगाने के लिए आपको मजबूत बनाता है, साथ ही आपके हार्मोन्स को बैलेंस रखने के लिए हेल्प करता है। तो थोड़ी एक्सरसाइज ज़रूर करें, हफ्ते में कम से कम तीन चार दिन करें, लेकिन एक्सरसाइज बिल्कुल छोड़ें नहीं। एक्सरसाइज आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो आज मैंने इतनी सारी बातें आपको बताई, आशा करती हूँ कि इनमें से डाइट टिप्स को आप ज़रूर फॉलो करेंगे, क्योंकि ये मैंने आपकी सहूलियत को देख के डिज़ाइन किया है। ईजी है, कर सकते हैं, करें और दवाओं से मुक्त जीवन पाएँ, रोग मुक्त और स्वस्थ जीवन पाएँ। Stay tuned with me, bye bye.